नमस्कार FARIDABAD, हम लोग पहुँचे हैं आज सूरजकुंड और 9 तारीख है फरवरी की।
नमस्कार।
मतलब आप समझें कि ये वो समय है जब ये सूरजकुंड मेला हर साल यहाँ अपने शबाब पर होता है। लेकिन इस बार आप देख सकते हैं बिल्कुल सुनसान, बिल्कुल खाली पड़ी है ये जगह, ये इलाका। और विकास जी सीनियर जर्नलिस्ट हैं, विकास कालिया जी आकाशवाणी से हमारे साथ हैं आज, और हम आपको दिखाएँगे, दिखाएँगे वो इलाका जहाँ इतना भरपूर बसंत का ये पहला पखवाड़ा, फरवरी का ये पहला पखवाड़ा भरपूर लोगों के साथ, लाखों की तादाद में जहाँ लोग होते थे, कैसा है आप देखेंगे। ये आप देख सकते हैं दंतेवाड़ा गेट है यहाँ, और ये सूरजकुंड की पहचान है। और तमाम वो, अ, जो कलाकृतियाँ यहाँ बनी हैं वो दिखाएँगे, दिखाएँगे आपको कि मेला नहीं है तो वो जगह कैसी अकेली है और मेले के कारण कैसा, कैसा होता है माहौल। आइए तुषार थोड़ा सा दिखाएँ ये, ये ज़रा जी। चश्मे में पारस जी बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। और कोशिश है आज वो थोड़ा सूरज तीखा है तो चश्मे के साथ हैं हम लोग। और ये आप देखें डिज़ाइनर गैलरी यहाँ
यहाँ पे मेला, मैं अपने दर्शकों को ये बताना चाहूँगा, यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर का ऑफिस होता था, मेले से रिलेटेड जो भी पासेस, जो भी फेलिसिटेशन, वीआईपी गेस्ट का सब कुछ यहीं पे होता था। और आज देखिए, ये सूना हम लोग महसूस कर रहे हैं।
जी। और हालाँकि जो, जो कलाकृतियाँ हैं, जो यहाँ बनाए गए मॉन्यूमेंट्स हैं, उनके जो, अ, अनुकृतियाँ यहाँ बना रखी हैं वो यही हैं। और आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि जब लोग नहीं होते हैं तो वो जगह कैसी होती हैं जहाँ, जहाँ ये मेला आयोजित होता रहा है। आइए, एक खबर ये भी आ रही है कि अप्रैल के बारे में सरकार सो-, लेकिन मैं समझता हूँ अप्रैल में नहीं, इस बार स्किप हो गया ये मेला, इस बार मेला नहीं लग पाएगा, क्योंकि अप्रैल में ये सबसे खूबसूरत बात इस मेले की क्या है कि ये जिस मौसम में लगता है, फरवरी का पहला पखवाड़ा, एकदम बढ़िया कुनकुनी धूप, हल्की सर्दी, जाती हुई ठंड, वो सब होता है यहाँ। और उसमें इस मेले में यहाँ आने वाले दर्शकों में एक अलग तरह का, अ, उत्साह होता है, उमंग होती है। लेकिन अप्रैल में, मई में, जून में अगर इन मौसमों में ये मेला लगे तो यहाँ इतनी गर्मी होगी कि आम तौर पे लोग यहाँ आना पसंद नहीं करेंगे, दिन में घूमना पसंद नहीं करेंगे। ये देखें, ये कृतियाँ यहीं हैं, खूब सारे सेल्फी पॉइंट्स हैं, लोग यहाँ आते रहे हैं, इन सब के साथ बच्चों ने खूब तस्वीरें खिंचवाई हैं। लेकिन अब आप देख सकते हैं यहाँ सब कुछ बिल्कुल सुनसान है, खाली पड़ा है। ये देखें,
मुझे आज भी याद आ रहा है कि 1987 में ये पहला पहली बार यहाँ पे मेला प्लान किया गया था। और उस समय तो चलिए हम एज ए स्टूडेंट यहाँ पे आया करते थे। तो शायद if I am not wrong Gujarat मेरे ख्याल उस ज़माने में पहली इसकी थीम स्टेट के तौर पे हाँ गली गली बनाई गई थी।
वो बनाया था, उसकी गली, गुजरात की गली यहाँ बनाई गई थी, जिसे बाद में वो उत्तर प्रदेश के लिए बना दिया गया, वो बनारस के घाट के रूप में कन्वर्ट कर दिया गया।
यस यस जी।
गुजरात की गली बड़ी पॉपुलर रही यहाँ। और विकास लगभग 2000 से, वर्ष 2000 से तो हम दोनों साथ आ ही रहे हैं, इस मेले को देखने के लिए साथ आ ही रहे हैं।
साथ में आई। अरे यस
और इस मेले के साथ अपनी बहुत सारी स्मृतियाँ जुड़ी हैं, बहुत सारे सरकारी अधिकारी यहाँ
यस। अधिकारी और मेरे को श्री मिश्रा जी एक आईएएस ऑफिसर हमारे हरियाणा में होते थे, उन वो विजनरी रहे हैं, उन्होंने पेड़ पंछियों के नाम पे यहाँ टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स का भी प्रपोजल उन्हीं की उन्हीं का ब्रेन चाइल्ड है। तो उन वो जब टूरिज्म में रहे तो उन्हीं की ये ऑलमोस्ट then है कि इस टाइप का ये सब होना चाहिए। फिर कोठारी साहब भी आए।
आइए थोड़ा सा और देखें, देखने की कोशिश करेंगे। ये देखें जहाँ खूब शोर होता था, खूब चहल पहल, खूब मतलब उत्सव का, पूरे उत्सव का वातावरण होता था। और पिछले तीस सालों से, तीस सालों से ये मेला यहाँ लग रहा है और आप समझ सकते हैं बत्तीस चौंतीस सालों से लग रहा है विकास जी।
हम्म
और, और आप, आप देखें कि कोई फरवरी ऐसा नहीं जाता था जो लोगों के यहाँ भीड़ ना लगती हो। फरवरी का पहला पखवाड़ा, ये बद्रीनाथ मंदिर का एक रिप्लाई का है।
यहाँ ठीक राइट हैंड साइड पे फ़ूड कोर्ट होता था, यहाँ पे सब खाने के स्टॉल्स लगते थे, ये सबको पता है यहाँ पे।
और पंद्रह दिन पूरा दिल्ली एनसीआर इस मेले में उमड़ आता था। आप समझें, लोग पूरे साल इंतज़ार करते थे कि हमें कुछ हैंडीक्राफ्ट से संबंधित कोई चीज़ लेनी है, कुछ, कुछ सामान लेना है, तो हम इंतज़ार करेंगे और उस समय सूरजकुंड मेले से जाकर ये चीज़ें परचेज़ करेंगे।
जाएँगे।
और पूरा देश यहाँ दिखाई देता था।
और अवार्ड विनिंग आर्टिसंस जो हैं, जो हाथ से काम करने वाले हैंडीक्राफ्ट से related award winning national awardees जो हैं, उनको यहाँ जगह दी जाती थी।
ये नाट्यशाला, ये आप देख सकते हैं, देश विदेश के कलाकार यहाँ अपनी प्रतिभा का अच्छा थोड़ा सा आगे लेकर आए, नाट्यशाला दिखाएंगे। देश विदेश के कलाकार यहाँ होते थे खूब, मतलब आ, लोगों के फेसबुक पेजेस, इंस्टाग्राम प्रोफाइल्स भर जाते थे यहाँ फ़ोटो डालकर लोगों को अपनी जो पगड़ियाँ, यहाँ पगड़ी की दुकान होती थी, यहाँ लोग पगड़ियाँ बंधवाते थे।
वो मोंटी शर्मा जो बहुत ही आ, हमारे फोक आर्टिस्ट हैं, मोंटी शर्मा जी यहाँ पे पगड़ियाँ बांध बांध के लोगों को ए, लोगों को दिखाते थे, हरियाणा के बारे में बताते हैं।
ये बड़ा यक्ष प्रश्न है और मैं समझ रहा हूँ इस बार तो शायद मेला नहीं लगेगा, क्योंकि जो तैयारियाँ चाहिए होती हैं, लगभग छः महीने की तैयारी चाहिए होती है इस मेले को लगाने के लिए। ये नाट्यशाला पर हैं, यहाँ देखें आप कितनी सुंदर प्रस्तुतियाँ यहाँ होती रही हैं इस नाट्यशाला पर। देश विदेश के कलाकार यहाँ आकर अपना हुनर, अपना जलवा यहाँ बखेरते रहे हैं और जो विदेशी कलाकार हैं उनके साथ तो तमाम लोग फ़ोटो खिंचवाते रहे, उनके साथ अपनी जो स्मृतियाँ थीं, उनसे मिलने की जो स्मृतियाँ थीं, उन्हें सहेज कर रख लेते थे। और ये पूरा पूरा खचाखच भरा होता था। ये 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 देखें ये देखें आप, ये पूरा एकदम खचाखच भरा होता था और यहाँ बैठने की जगह नहीं मिलती थी यहाँ।
ये सिटिंग कैपेसिटी यहीं लगी होती थी।
लेकिन आज आप देख सकते हैं बिल्कुल सुनसान।
और मीडिया को खासकर ये वाला कॉर्नर हमेशा से दिया जाता है और इस कॉर्नर में मीडिया, तमाम मीडिया दिल्ली से, फरीदाबाद से, बाहर से ये कॉर्नर उनके लिए अलॉट एलोकेट किया गया है।
जी आए थोड़ा सा इस तरफ भी देखें ज़रा, और वहाँ उस तरफ अपना घर बनाते रहे हैं। थीम स्टेट के जो जो राज्य चुना जाता रहा, उस राज्य से संबंधित जो लोग वहाँ के जो जीवन की छवि झांकी दिखाने के लिए यहाँ इसका इस्तेमाल किया जाता रहा अपना घर का। और ये देखें भित्ति चित्र, वॉल पेंटिंग्स बदरंग हो गई हैं, एक साल पूरा मौसम सहती हैं, रंग उतर जाते हैं, फिर अगले साल जब मेले की शुरुआत होती है इन्हें लीप कर, ये देखें ये, ये दीवारों पर से वो सब उतर गया है और मेला लगता तो ये बाकायदा बहुत सुंदर तरीके से, सलीके से इस सबको अच्छा बनाया जाता, इसको दोबारा से पेंट किया जाता, दोबारा से लीपा जाता और ये अपनी अद्भुत छटा बखेरता। यहाँ आने का उद्देश्य फरीदाबाद हमारा ये है क्योंकि इस इस मेले के साथ बहुत सारी स्मृतियाँ, बहुत सारी स्मृतियाँ लोगों की जुड़ी हैं और बच्चे, आप समझें जो बच्चे पैदा हुए होंगे उस समय वो बत्तीस चौंतीस साल के हो गए होंगे इस समय, तो इतने सालों से ये फरीदाबाद का एक अभिन्न हिस्सा रहा है ये मेला। और इस बार इस मेले का न लगना हमें खासा अखर रहा है, पूरे शहर को चुभ रहा है। आमतौर पर जब भी कभी सूरजकुंड शब्द मुंह से निकलता है तो लोग पूछते हैं मेला कब लगेगा।
विशु जी कह विशु राय जी कह रहे हैं कि यहाँ फ़िल्म की शूटिंग भी हो सकती है, काफ़ी अच्छी जगह है ये।
जी सरकार व्यवस्था करती है, परमिशन लेकर लोग लगा सकते हैं, यहाँ फिल्म की शूटिंग कर सकते हैं।
मगर सभी व्यूवर्स को ये ध्यान में रखना पड़ेगा कि अभी पीछे एक साल देश कैसे गुजरा है, ये जो महामारी कोविड है, कोविड की कोई रिसर्च इतनी दुनिया भर में चल रही है और हम लोग थैंकफुली, हम फॉर्चुनेट, हमारे डॉक्टर साइंटिस्ट इन लोगों ने दवाई का उपचार सबसे पहले कर दिया है और यहाँ पे इंडिया में सबसे पहले लग रहा है और हम लोग तो बाहर भी अपनी मेडिसिन्स को दे रहे हैं।
तो अगर इस साल मेला नहीं भी लगा तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है।
लेकिन
हम सेफ़ रहेंगे तो आगे ऐसे कई मेले लगेंगे।
मेले की छाया इस इस पूरे माहौल पर, इस इस महामारी की छाया इस मेले पर नज़र आ रही है। आप देख सकते हैं, ये टॉयलेट्स हैं, खूबसूरत शेरों से रंगे और बड़े सुंदर सलीके से बनाए जाते रहे ये, इन्हें मेंटेन किया जाता रहा। इतने लाखों की तादाद में लोग आते थे तो अब आप देखें, ये देखिए। और FARIDABAD जोड़ेंगे आपको ऐसी ही और ख़बरों के साथ, बताएंगे आपको शहर के बारे में, शहर की नब्ज़ के बारे में। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you Vikas.